पर यह अंद्धे कहीं के देखकर कार नहीं चला कुछ नहीं होगा तुझे आ आमने बच्ची को सही समय पर बचाएं पास्च में ही मेरा घर है कुछ कहा कर जाए ठीक है मैं चलता हूं क्या हुआ भाई कि क्या बात हैmotion मैडम कि आप ने भाई तो अपनी बेहन याद आगे आप कौन हैं कहां से आये हैं मैं गांधी गावन से आया हूँ नौकरी ढूंडनी के लिए ग्रेजुएट हूँ लेकिन सडकों पर भटक रहा हूँ चलता हूँ एक सोडा देना क्या भईया हर दिन की तरह आज भी नौकरी नहीं मिली किया पड़े लेकि लोगों को नौकरी कहां मिलती है आमा यार तुम अपना ये पिटारा लेकर क्यों गुमते रहते हो इसे यहां क्यों नहीं रख देते अगर सूटकेस खाली होता तो मैंसे यहां पर र हालो मैं रजनी नाथन हाँ चाड़ो क्यों यह सूटकेस मेरा है मैं तुम्हें का सूटकेस मुझे दो चल फूट पोलिस मेरा सूटकेस वापस दो यह मेरा है वापस दो ठीक है जाओ रुक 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 ऐसे जाएगा तो करेगा कैसे जल्दी आना तेंक यू सर जल्दी आना यग क्यार क्यार में अज्खब। जल्दी आना क्या करो च'Tुम्हे जल्दी दो एटत्य gì को यह अले मेरा सुष्टे चोब पुलिस पुलिस सर थेंक्यू सर यह बार बार थेंक्स क्योंकरा महा भारत भगवत गीता ये सब क्या है भाई इसके लिए तुम पुलिस पुलिस चिला रहे थे तुम ही क्या लगा इसमें पैसे हैं तुमने दुकान में क्यों कहता है कि इसमें बहुत कीमती सामान है इसे ज्यादा कीमती सामान कुछ हो सकता है ग्या इसे कबार में बेच कर त प्राजू ये मेरी जगह है, मैं ही यहां का राजा हूँ, मैं ही मंतरी और रानी का है? रानी तो नहीं है सारी चीज़े अपनी जगह पर रखी ज़रूर हैं, लेकिन इस जगह को मैच नहीं कर दे मैच कैसे करेंगी? मैंने अलग-अलग जगह से चुराई हैं क्या कहा? ये सब चोरी की चीज़े हैं? मुझे छोड़ कर चोरी करना तुम्हारी यादत या तुम्हारा पेशा है? ऐसा काम करना अप मेरी मजबूरी लेकिन अप तो धन्दा बना लिया है ये राजू, तुम्हें ऐसा नहीं लगता है कि तुम ये सब करके पाप कर रहे हो? क्या फाल्दू की जोक मार रहा है? पाप और वोड़ने कुछ नहीं होता, ये शब दरबोग लोगों के हैं, इस चक्कर में मत फसो, मैं जो कहता हूं वो करो ठीक कहते हो, लेकिन ये सब छोड़कर इमानदारी से काम करोगे तो रास्ते अपने आप खुल जाएंगे दोस्त ये सब क्वालिटी गांदी, जीजस, मुहम्मद में थी, लेकिन क्या वो उनका? एक को गोली मार दी, एक को फासी पर लटका दिया और एक को पत्थरों से मार दी, आप तुम बोलो मैं मानता हूँ कि आज वो लोग इस दुनिया में नहीं है, लेकिन लोग उनको पूछते हैं क्या मुसीबत है? मैं गांधी बन जाओं क्या? तुम बोलो दूसरों की भलाई के लिए हम काम करेंगे, तो हमारी पूजा करेंगे सब लोग बच्चा पांच पैसे भी नहीं देगा कोई हमें, मुझे अपना स्टेश्यों नहीं बनवाना यहाँ पर एलेडियेश दरूरी है, पेरा पेट भरा रहा है पूलिस गई? चली गई? ये क्या? चोर कोई और पकड़ा जाता है और परिशान तुम होते हो पूलिस की सीटी सुनते ही तुमारी सीटी बज जाती है और बातें करते हो गांधी, जीजेस और नभी की हाँ? अच्छा ये बताओ, तुम इतना सारा कमाते हो और तुमारी जिंदीगी में बिल्कुल सुकुन नहीं है चड़ो यार, तुम क्या जानो, मुझे खाना नहीं मिलता था, मैं रास्ते बे कुत्तों की तरह भटकता था ना जाने कितनी जगे काम मागने के लिए गया, बहुत कुछ साह मैंने, इसी एक अनाम जिंदगी है, लोग है क्या? मैं नहीं पीता, आप समझ में आया है कि तुम ऐसे क्यों हो? तुम कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो, यहां घटीचर मैं हूँ, तुम जब से आया हो, एडवाइस पे एडवाइस दिये जा रहे हो? मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ चला सुनाओ एक औरत थी, जिसके एक हाथ में बच्चा और दूसरे हाथ में शराब थी तब ही वहाँ एक आदमी आया, जो तुम्हारी तरह था, उस औरत ने कहा या तो इस बच्चे को मार दो, या मेरा रेप करो, या फिर कि दारू की बोतल पी जाओ अगर इन में से कुछ भी नहीं करोगे तो मैं तुम्हारा खून कर दूँगे ये सुनने के बाद वो आदमी डर गया और सोचने लगा कि मैं क्या करूँ उसके बाद उसके मन में विचार आया, कि खून करना तो महापाप है और रेप करना उससे भी बड़ा पाप इससे अच्छा है शराब पीना और ये सोचकर वो शराब की पूरी बूतल पी गया और शराब पीते ही उसे नशा चड़ गया उसके बाद उसे कोई होश नहीं रहा उसने औरत के साथ रेप किया और बच्चे को भी माल डाला शराब जो है सभी बुराईयों की जड़ होती है पाप का कारण है ये शराब अच्छे इंसान को बुरा बना देती है शराब इंसान को तबाह कर देती है जिस दिन शराब छोड़ोगे न तरक्की कर जाओगे प्यारे तुम्हारी कहानी में दम है तुम्हारा नाम क्या है रजनी नाथन रजनी नाथन बहुत पुराना हो गया है अब तो सिर्फ रजनी कहो है रजनी हमारी ताकत दस लोगों के बराबर होती है जब हाथ में पैग होता है रजनी पैग अंदर गया रहें कि सच्छाई बा तुमने अपने जिन्दिगी का जो रास्ता चुना है वो गलत रास्ता है, तुम चाहो तो रास्ता बदल सकते हो, अगर तुम्हें अपने कर्मों पर जरा भी पच्टावा है, तो तुम मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें सही रास्ता दिखाऊंगा, तुम मजाग कर रहे हो, तु तुम मुझे जोईन कर लो और मेरे पार्टनर बन जाओ देखो राजू, रात में यहीं रुको, कलम बैट कर बात करेंगे हाँ मैं यहीं रुकूँगा, पर अपने लिए नहीं, तुम खुद को बदल सकते हो तो मेरा वादा है कि मैं यहीं रुकूँगा, मुझे भी अच्छा लगेगा तो तुम मुझे बदलना चाहते हो, देखता हूँ तुम बदलते हो या मैं बदलता हूँ मेरे दोस्त राजू, तुम मेरे गुरू हो, तुम्हारी सलाह ने मेरी राह बदल दी है आज से मैंने अपनी सिंदिगी तुम्हारी तरह शुरू कर दी है और इसकी शुरूआत मैं तुम्हारे घर का समान चुरा कर रहा हूँ हो सके तो मुझे माप कर देना रजनी, तुम मुझे बदलने चले त्यार खुद बदल गए तुम मुझे बदलने तुम गपार Sich Hai कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झेल झाल कि वार झाल जाल मैं बहुत अच्छों बाता हूं आपको अभी बताता हूं ओ भगवान हम नादान है जान ले तेरी शरण में आए हैं हमारी बात मैं आच्छों जूमू क्या हूं सबको में बिस्कों दिखाओं सबको अपना दिवाना बनना हूं मेरे मुझे भोख लगे, थोड़ा खाना दे दो मुझे जल्दि सुर्ईष थेंक्यू साथ प्रिवार अर्थ मुझे लगता हुआ अ closing कि प्रक में भूनें हैं ज्ञाक्र फो दूरर कंगे है जैनि scientists आँ और टर्श को लेगे वाने चलो हरे रे कि इयेंद एल बहुत है ङाग नाट जो है अदेल जेल विल्या पान्दे वहाने जलो हरे कि अधिए कर दो दिखाई नहीं देता क्या मैं भी एक इंसान हो तुम्हारी तरह एक गार तुम्हारी है अम तुम्हें यहीं धेर करतेंगे देखता हूँ कौन की से धेर करता है इस अपनी का नकात का बहुत बड़ा घमेंड़ है यह मानु भीर से मरो कर दो करें कर दो कर दो गल्वार समग ड्टार बाराए 책 दके विजयना सॉार। गिल्वार्या सुनतर विaci करोना है अजयर दारीप्ग म्सक्ष्ड shares ll‍ में कर दो कर दो कर दो! कर दो, कर दो, कर दो. झाल झाल बहुत बहुत धन्यवाद कोई बात भी कौन थे ओलो हमें नहीं वालू रास्ता रुकर किड्नैप करने की कोशिश की आपने बचा लिया हमें के ठीक है अब यहां पार क्यों खड़े हैं चलो घर चलते हैं आओ भाई चलते हैं भाई सर यह है हमारा घर घर तो बहुत ही सुन्दर है घर तो अच्छा है लेकिन ना यहां शांती है ना सुकून है कौन थे वो लोग तुमने कुछ देर पहले देखा नहीं एक गैंग मेरे बच्चे के पीछे हाथ धोके पड़ा है क्यों सर कौन थे वो सब लोग मेरे हजारों दुश्मान है अब वो लोग कौन थे मैं आपको उनके बारे में कैसे बताऊं है लेकिन उन्हें इस बच्चे को किटनेप करके क्या मिलेगा मेरी ये दौलत उनको मिलेगी पता है अब लक्ष्मी कभी मा नहीं बन पाएगी डॉक्टर ने कहा है इसलिए वो मेरे बच्चे के पीछे रात दिन हाथ धोके पड़े हैं मेरा कोई वारिस न रहे इसलिए वो के हवाले कर मैं यहां से कहीं दूर चला जाओंगा अच्छा तुम क्या काम करते हो काम रूड़ना ही अब मेरा काम बन गया है अच्छा तो आप यहीं क्योंने रह जाते हमारे साथ मैं यहां चुपचाप नहीं रह सकता मैं कुछ काम करूंगा कोई भी काम तो हमारे सुरेश क्या तुम मेरे जाद खेलोगे आप तो बहुत अच्छी पाइट कर दें अंकल तो हाँ से मैं तुम्हारा फ्रेंड भी और गार्ड भी चुप रहो तुम लोग मार खाके आ रहे हो शर मानी चाहिए सर वो मामूली आदमी नहीं था बहुत भाइंकर आदमी था मामूली इंसान नहीं है वो तो क्या भगवान है वो इडियेट्स तुम सब लोग किसी काम के लाइक नहीं हो मुझे ही कुछ करना पड़ेगा जाओ और उस ओरत के उस क्लब को तुम लोग बरवात कर दो बाकी मैं देख लूँगा ओके जाओ ओ डियर क्या हुआ कुछ नहीं कर्जदारों से परेशान हो चुका हूँ मैंने सोचा था उस बच्चे को किड्नैप करके मैं लाग रुपए कमा कर रैष करूँगा मेरी सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया मेरा प्लैन फेल हो गया मैं उस गंगा के क्लब को बरवात कर डालूँगा कर दो दोप प्लैन फालूँगा कर दो कर दो कर दो कौन हो तुम बड़े घोर के देख रहे हो तुम लोगों ने गाना क्यों रोक दिया गंगा का मामा हुए समझे हैं हम लोग गंगा के बॉइफ्रेंड हैं अच्छा क्या रे ज़र तमी से बात करो कर दो नहीं तो जबान है बड़ी आई तमीज सिखाने वाली लाख रुपे खर्च की हैं इस कलब को चलाने के लिए समाज गई ना तु ए चिकने लड़की की तरह रहा है ताके ले जाओं तुझे बोला ना चल फूट ले इधर से लड़की ने बोला रहे तूबें यहां दो अगर कोई लड़कारता है तुसे छोड़ता भी नहीं है करते हैं कि लिए झालो भी नहीं है करते हैं कि लाओ प्र याओंगे लड़की अलोला है कि यह करते हैं एघर यहां है यह Box बढ़की तुसे तुसे ओे लिएा जैं इटूआ प्रुसे दंदने तुसे तुसे कि अपर बात कर रहा हो एज रहा हो जाने दो और अपने आपको याद रखना तो समझ गया है कि अगया ना मज़ते रहा है तो मामा मामा हम इनको मदार चखाएंगे चाहे जो भी हो जाये मैं छोड़ूगी ने इनको मैं बताता हूं मैं बताता हूं सिर्फ वह की आद्म है जो उनको खत्म कर सकता है डबल पॉर टू-3 डबल पॉर को लगा उसे सब के छुट्टियों दा एए तुम लोगों में से रवी कौन है पहले ये बता तू कौन है कौन मैं क्या है नाम है रजनी ओन नमबर डबल पॉर टू-3 डबल पॉर तो आप है मिस्टर रजनी हाँ मेरा ही नाम है अभी थोड़ी दिर पहले प्रिती किलब में तोड़ फोड हुई थी मैं उसका हिसाब करने या आया हूं हिसाब अकेले में करो गया या यही सब के सामने कर दो अकेले में करते हैं ना, that's good क्या बात है बोलो तुम्हारे आदमियोंने प्रिती किलब में जाकर वहाँ पर तोड़ फोड़ की है है ना उससे तुम्हें क्या मतलब है नहीं वो लड़की तुम्हारी कुछ लगती है कि? नहीं लगती तो कुछ नहीं है तो फिर क्यों बीच में पड़ रहे हो? ये मेरा पेशा है और मेरा नाम है रजनी दबास तो तुम फाइटर हो मेरी बात सुनो अगर तुम मेरे लिए काम करते हो तो मैं तुम्हें उस लड़की से भी जादा पैसा दूँगा तुम्हें और मुझ में सिर्फ एक यही फर्क है मैं जिनके साथ काम करता हूँ उनके साथ गदारी नहीं करता मुझे इसी काम का पैसा मिलता है हलो क्या बोला तुमने? तुम्हारे आदमियों और उस कलब में बहुत नुकसान किया इज़त से उसकी भरपाई करते हो या अपने तरीके से ले लू क्या तुम ले सकते हो? ले सकता हूँ? मेरी डिक्षनरी में नाशद के लिए कोई जगह नहीं है क्या नहीं है यसमे मेरे सकते है थापकर जूँ मेरे कि लिए जख और उझे जगे ले टूँ झाए मुझे तुम्हारी आवकात पताधी से लिए सीडी से आया तो प्रोग्राम शुरू किया जाए मुझे तुम्हारी आया तुम्हारी आया तुम्हारी आया जाए मुझे तुम्हारी आया तुम्हारी आया ओन्यंग् क्हुरूज है। तो आज का ये प्रोग्राम तो मैं मारकर खतम करूं क्या शुरू करूं क्या अगर दोबारा कभी ऐसी हरकत की न तो हाथ पैर तोड़कर तुम्हारे हाथ में दे दूंगा समझ गए न मेरा नाम है रजनी अटैक ये आदमी हमारे बहुत काम का है अरे भाई हम जैसे लोग बीर पीते हैं बीर अरे भाई कौन हो तुम गंगा उसने मेरे सिर्फ उचिपका गंगा अरे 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 आप हैं आई ये बैठिये बैठिये ना कुर्सी कहा है यहां पैठने के लिए अहां उसने मेरी सारे चीज़े तोड़ दी तो तुम ही इस क्लब की मालकिन हो यह सर अंकल क्या एक कोका कोला लेके आओ सिर्फ कोला अरे जब तक उसमें कुछ मिलाएंगे नहीं तब तक मज़ा नहीं आएगा जानौ सर यह खिसकेला तेरा अंकल है और यह लोग कौन है जानी जांसन गंगा का भाई अबे दूंगा एक अंकल तीन शरावी भाई और यह क्लब चलाने वाली लड़की अगर मुझे पहले पता होतो तो यह काम मैं कभी भी नहीं करता है एक लड़की को ग्रस्ती चलानी चाहिए उसे साड़ी पहननी चाहिए और तुम अंग्रेजों की तरह जो इस देश को छोड़कर जा चु और भी बहुत सारे काम हैं सफाई करो सबजी बेश सकती हो किसी अच्छे काम में मन लगाओ ये सब क्या लगा रखा है तुमने थूँँगे अगर बरता मान जूँगी तो भी लोग मुझे बुरी नसर से देखेंगे सफाई करूँगे तो भी लोग बुरी नसर डालेंगे जो लोग यहां आते हैं वो फिर भी अच्छे हैं ए तुम चाहे कुछ भी कहलो औरतों को हमेशा मर्यादा में रहना चाहिए अगर वो मर्यादा में रहेगी तो लोग उसकी इज़त करेंगे औरत के उपर तो साड़ी ही अच्छी लगती है जाओ कपड़े बदल कराओ पैं ता कि सड़क से गुजरो तो लोग तुम्हें देखकर प्रणाम करें तुम क्या बात है बड़ी अच्छी लग रही है यह गजरा यह साड़ी आज कुछ खास है क्या आप किसके बारे में सोच रहे थे हैं सोच रहा था है एक बात अच्छी तरह समझ लोग की रजनी लोगो के बारे में नहीं सोचा करता लोग रजनी के बारे में सोचते हैं ऐसे बहुत से लोग हैं जो गंगा को जानते हैं बहुत अच्छी तरह जानते हैं तुम मुझे बेकूप बना रही हो तुम मुझे समझती क्या हो तुमने मुझे गलत समझा है मैं गंगा नहीं उसकी बेहन कंगना हूँ अरे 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 इतना पानी तो मिंसी पल्टी के नलों में भी नहीं आता जितना तुमारी आँखों से गिर रहा है तुम नाटक तो नहीं कर रहे हैं जब मैं सोचती हूँ मेरी बेहन अपनी जिंदगी को बरबाद कर रही है तो परेशान हो जाती हूँ और जब उसकी कारण मुझे परेशानी होती है तो बहुत दुख होता है क्या तुम सच में गंगा नहीं हो मैं इस प्रशाद की कसम खाती है नहीं रहने दो मुझे तुम पर यकीन है लेकिन तुम यहां क्यों आई हो तुमने मेरी बेहन की मदद की उसी का धन्यवाद करने आई मार पीट कर समझा सकों अब उससे अपनी जिन्दगी के फैसे लेने पड़ेंगे तो मुझे नहीं बोल सकती हो लेकिन मैं तो बोल सकता हूँ न का है का है सुनिये आप उससे गुस्ता मत होएगा सवाल मेरे गुस्ते का नहीं है लेकिन उस लड़की के साथ ऐसा करूँगा अब मैं चलती है अधन्यावाद तो मुझे कहना चाहिए कितनी भोली और कितनी प्यारी है कितना प्यारा चेहरा है मंदाक नहीं लगती है इंद्र के अपसरा लगती है मेंका की तरह सुन्दर भी है देवियों में देवी है बिल्कु जैसे महालक्ष्मी मेरा घर पवित्र ह होगया कोई भी इसके लिए जिद्गी भर गुलाम बनकर रहे है व्याएं मा के कसम खाकर करता हूं हुँप lusion अंकल शों कि अटक क्या आपकेले खाना खा रहे हो मुझे भी भूग लगी है अंकल दो मुझे भी भूख लगी है अंकल आप अकेले पुरा खाना खालोगे मुझे नहीं दोगे क्या अंकल प्लीज सुरेश उन्हें भूख लगी है खाने दो ना उन्हें मैं तुम्हें खिला दूँगी आओ मेरे पास खाव बेटा करती हैं तो मैं वचन देता हूँ सुरेश का बाल भी माका नहीं होगा जब तक मैं उसके साथ हूँ आप अपने घर की मान मर्यादा छोड़कर तो मैं यहां पर डांस कर रही हैं आप लोग बैठियें अगर इस क्लब का मालेक में होता तो कपका इस बिल्डिंग को गिरा चुका होता और अगर मैं तुम्हारा पती होता तो कपका तुम्हें यहां से खीच कर ले जा चुका होता क्या बकवास कर रहे हो ये सब हाँ ए उशारी दिखा रहे हो चलो अपने पत्ते दिखाओ जानी छोड़ी मक्की बहुत उशल रही है ए जानी के सामने कोई उचलता नहीं समझा क्या ए ए जानी तुम कमाल क्यों हो यार अभी इतने बड़े नहीं हुए कि जुगा खेलो तुम इनकी तरह हो गए हो क्या ए तुम जितने मोटे हो तुमारा दिमाग भी उतना ही मोटा है क्यो रहे तुम वो हो नहीं जो दिखते हो अब मजाएगा तु मुझे जानता नहीं है रजनी दी बॉस चल निकल एक मिनिट इधर आ ये क्या नाटा कर रहे हो तुम मेरे कलब में आखिर तुम्हारी परिशानी क्या है चला फूट ओ यहां से किसली है चला जाओ नहीं जाओंगा यहां से सबको भगा के जाओंगा समझी तुम मैं बहुत अच्छा जुगा खिलता हूँ सबको हरा दूँगा लेकिन मैं तुमारी बेहन से मिलने आया था और यहां पर आकर देखता हूँ कि तुम इन लोगों के बीच में डांस कर रही हो शरम ने आती बड़ी बत्तमीज हो गई हो शरम करूँगी तुम पेट के ऐसे भरेगा होगी वो अच्छी लड़की मुझे उससे क्या तुम उससे शादी करने वाले हो क्या क्या मतलब है तुमारा मैं अपनी बेहन के लिए यह सब कुछ कर रही हूँ अपना नाम खराब कर रही हूँ ताक कि उसे बहुत अच्छा जीवन साथ ही मिल जाए और उसका घर बच जाए जरा साप साप बताना तुम बोस हो ना तुम नहीं समझोगे तुम मेरी बेहन के बारे में बात कर रहे हो क्या मैं जान सकती हूँ कि तुम उसके साथ शादी करना चाहते हो क्या बिना दहेच के एक अंजान लड़की से जिसको मैं जानता भी नहीं हूँ उसके साथ शादी कैसे कर सकता हूँ अरे जाओ तुम जिस दिन मेरी बेहन को बिना शर्टों के अपना लोगे न उस दिन क्लाब बंद करके घर का कामकाज शुरू कर दूँगी हिम्मत है क्या हिम्मत नहीं दिल होना चाहिए अरे दिल यहाँ है कि वहाँ इससे मुझे कोई लेना देना नहीं इसने तो तुम से अच्छा सवाल किया था लेकिन तुमने अच्छा जबाब नहीं दिया कि आज यह बॉस्केलवाना छोड़ दो और अच्छे से सोच कर फिर जवाब दो तो इतर आरे देखो सब लोग बौर हो रहे हैं कुछ जैंचर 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 डांस करो दोना तुमने देखान? यह यह अच्छा, आप है मैं पूजा कर रही थी ये सब करने से कोई फाइदा नहीं है ये सब छोड़ दो, छोड़ दो मैं पूजा इसलिए करती हूँ क्योंकि प्रात्ना करने से ही मेरे दिल को शांती मिलती है और उधर मेरी बेहन रात भर जुए का क्लब चला कर पैसा कमाती है वो ये सब तुमारे लिए करती है क्या ये आप क्या कह रहे है आपके घर आने के बाद मैं कलब गया था और आपकी बेहन को मैंने बहुत उल्टा सीधा बोला वो बहुत डर गई और तब मैंने उससे दिल की बाद पूछ ली तुमने क्या कहा उसने कहा कि अगर मैं तुमसे शादी कर लूँ तो वो ये काम छोड़ देगी क्या शर्मा रही है आप भी न बस मेरे पास कोई जवाब ही नहीं था तुमने भी वही किया जो दूसरों ने किया तुम रजनी को नहीं जानती वो अपने वादे से कभी नहीं मुगरता समझ गई क्या मेरा स्टाइल है समझे की नहीं क्या बोलते हैं तयार हो जाओ अरे तयार हो जाओ तुमारी बहन से शादी की बात करनी है हम दोने एक साब की नहीं हो सकता है किक यह कभी नहीं हो सकता है जूपो जाए तुम प्याओ संभाव नहीं है मामा यह मेरी बेहन के सामने मुझसे शादी करना चाहता है क्या यह संभाव है अब यह मामला मेरी समझ में आ गया तुम चिंता मत करो मैं कुछ करता हूं मिस्टर रजनी, इसकी बेहन को तुमसे मिलाने में नो प्रॉब्लम, नो अब्जेक्शन, वो लड़की चलाक और भेंकर धोखेवाज भी है, जीन्स बेहन कर मड़क मड़कर डांस करती है, क्या उसे घर पर ले आएं? कोई बात ने, अगर वो यहां नहीं आ सकती, तो हम लोग चलते हैं, अच्छा बोलो गंगा, हम एक चालाक और फ्रोड लड़की से मिलने के लिए जाएंगे क्या ये ठीक होगा, हम उस चालाक लड़की से जरूर मिलेंगे, अच्छा ऐसी बात है, मिस्टर रजनी, क्या तुम मामा, तुम्हें क्या हुआ मामा, गंगा, उसने मुझे पिलाकर, पूरा का पूरा सच उसने मुझसे उगलवा लिया, और रजनी ने मुझसे जो पूछा, पूरा का पूरा सच मैंने उसे बता दिया, मैंने तेरे सा दोगा किया रहे, तो मुझे वेकूब बना रहे हो, मिस गंघा मिस्स रजनी बनके आज दंगा कड़ेगी गंगा जिस दिन मैंने पहली बार तुम्हें देखा उसी दिन से मेरा ये तिर जोर से धड़कने लगा था तुम क्या जानो मैं वो परवाना हो जो जलकर मी शमा का साथ नहीं छोड़ता इस समय मेरा अच्छा समय तुम्हारे अंकल की वज़े से चल रहा है देखो एक अच्छे दिन एक अच्छे मूर्थ पर मैं तुम्हे उठा ले जाऊंगा क्या मतलब उठा के अरे मेरा मतलब तुमसे शादी से क्या मुझसे ही कहना काफी है तो फिर किसको बताओ सबको बताओ कि हम शादी कर रहे हैं बताऊंगा पूरे शहर हर नुकड सारे संसार को सबो पूरी दुनिया को जाने जा तू है जाने जा तुम हो मेरे प्माली इस दिल के साहादी कैसे सम्हालू इस दिल को कैसे सम्हालू तुम हो मेरे प्यारे इस दिल के सारे कैसे समालो इस दिल को कैसे समालो चल गए अब देरा ही जागू दिल पे नहीं है अब का भूँ दिल रुबा तु है दिल रुबा तुम हो मेरे प्यारे इस दिल के सारे कैसे समालो इस दिल को कैसे समालो तुम हो मेरे प्यारे इस दिल के सहारे कैसे संभालू इस दिल को कैसे संभालू चल गया तेरा ही जादू दिल पे नहीं है अब काबू जाने जा तू है दिल रुबा दिल रुबा तू है जाने जा ये दिल बहके तेरे लिए धड़के मुझको अब ये क्या क्या हुआ जाने कैसा ये रोग लगा ये दिल बहके तेरे धड़के मुझको अब ये क्या क्या हुआ जाने कैसा ये रोग लगा अपने मन की बाते सुले साथी अब तू मुझको चुले ऐसा कर मुझको तू माहों में भर ले रे जाने जा तू जाने जा तुम हो मेरे प्यारे इस दिल के साहारे कैसे समालू इस दिल को कैसे समालू चल गया तेरा ही जादू दिल पे नहीं है याब काबू दिल रुबात तू है जाने जा कर दो मेरे तू महां तू कर दो मााँ ख Bennett मेरा दिल लब तेरा है सुन ले तु भी जीवन की सारी खुश्या दे दे अभी तेरी सांसों में बस गई है मेरी जिन्दगी ये मेरा तन्मन है तेरा पूरा ये जीवन है तेरा और मजगाने वाले सपने दिखाने वाले आ दिल रुबा तु है दिल रुबा तुम हो मेरे प्यारे इस दिल के सारे कैसे समालो इस दिल को कैसे समालो चल गया तेरा ही जादू दिल पे नहीं है अब काबू चल गया तेरा ही जादू दिल पे नहीं है अब काबू जाने जाद तू है दिल रुबा वेलकम मिस्टर रजनी वेलकम थेंक यू ए नौटी मैन क्या तुम समझ गए थे कि ये फोन मैंने ही तुम्हें किया था और अगर मैं हाँ बोलूँ मैं तुम्हें सरप्राइस करना चाहता था इसलिए फोन पर अपना नाम नहीं बताया पालतो की बात छोड़ो और काम की बात करो मेरे पास टाइम नहीं है समझ गये क्या मुह मागी कीमत दूँगा कीमत दे कर तुम मुझे खरीद नहीं सकते मेरे पास टाइम नहीं है चलता हूँ रुको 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 ठीक है लेकिन तुमको काम वही करना होगा जो काम मैं बोलूँगा ठीक है फिर जल्दी बताओ कि किसके हाथ पैर तोड़ने है मुझे वाइट नहीं करनी है एक बच्चे को पकड़कर यहाँ पर लेकर आना है किटनेप है रुको रुको अगर जल्दी पैसे कमाने होते हैं तो उसके लिए बहुत से रास्ते खुले हैं किसी तरह कमा लेता है तो मुझे किटनेप करके यहां लाओ और हम उनसे मुहमागी कीमत मागेंगे और जब वह पैसे देंगे तभी उस बच्चे को आराम से जाने देंगे उस अमाउंट में 25% तुम्हारा लेकिन मुझे लगता है यह तुम नहीं कर पाओगे मेरी डिक्शनरी में नाज शब्द नहीं है अब आया ना मजदाया आई लब दूस प्रिट मन और हां तुम इस काम को जितना आसान समझ रहे हो न यह न उतना आसान काम नहीं है क्योंकि उसके घर में एक आयरन मैन रहता है जो उसकी देख भाल करता है वो हर समय उसके साथ ह साए की तरह पीछे लागा रहता है क्या उससे फाइट करने की हिम्मत है तुम मैं मैंने अपनी जिंदेगी मुसके जैसे कई आयरन मैं देखे है उसके बच्चे को कब कैसे और कहां से उठाकर लाओंगा पता भी नी चलेगा एड्रिस दो डट्स गर रतनलाल मार्ट 7 बेगलो त्रिवुवन नगर मैं बच्चे के साथ आऊंगा मेरा हिस्सा तयार रखना एड्वांस दो हम् रतनलाल रोड सीधे जाकर राइट मुर जाओ अच्छा हो olursर YES राम चंद्र वक् χी लका घर कहाँपर है राम lizप आज जाओ सब पता चल जाएगा हु में Daar am य Cathar कि कै रख वterror बज़, बॉपस, बॉपस, बॉपस,stalk खज़, बॉपस टॉपस, बॉपस, बॉपस सुभस भॉपस, okay का औरपिग अस आजए है! दोजए है! इस पालए चलाए जाए है! लोगी! अे पालए है के लिए है? अजए है! वस पालए है? मालकीन, मालकीन, राजु का फ्रेंड आया है मिलने अंदर भेजो, आपको मालकीन बुला रहे है मैं राजु से मिलने आया था, राजु से मिलने आया हूँ, आओ, थेंक यू, बैठो, राजु, कौन है कैसा है तुए मेरी याद आती है क्या, मैं तुम्हें कभी भूल सकता हूँ और बताओ, कैसे हो क्या हाल सब, य कूण है, सब मैंने आपको पहले भी कहीं देखा है, मंदर में देखा होगा रामकिश्न आस्रैम में देखा होगा में वहाँ भी कभी नहीं गया आमज़ेद में देखा होगा वहाँ तो कभी जाओंगा यह नहीं पीच पर जाता हूं सुarthyच की पूजा करने वहाँ पर देखा होगा आप तो क्या चडियां बेट को टुकड़ों में बदल दूँगा एक दिन हाँ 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 कब सर थांक यू जाया से सर ये थपड़ों सर्जंट बेट को मार दो मैं चलता हूं मैंने इसे देखा है कहां देखा ये मेरे पती है और ये राजु के दोस्त है मिल्टरी से छुट्टी बिताने आए हैं नमस्ते जी बैठ ही है जी ठीक है सेनी की तरह हाथ में लाओ ग्लाद टू मीट यू थैंक यू सुरेश ना सुरेश तुम बहुत स्मार्ट हो लेकिन तुमने पढ़ाई क्यों छोड़ दी मुझसे नहीं मामी से पूझो इसने पढ़ाई क्यों छोड़ दी मैडम इसका एक कारण है हमारी दौलत पढ़ना बहुत जरूरी है आप इसे पढ़ने दीजे अभी तो इसके पढ़ने क्यों मर है अच्छा चलता हूँ नमस्ते क्या हुआ इतनी जल्दी क्यों जा रहे है इधर असल मेरी साथ दिन की चुटी है मैं यहां कहीं भी होटल में एक चुटा सा रून लेकर उसमें रह लूँगा और जब मन करेगा राजू से मिलने आ जाओगा इधर उधर क्यों जाओगे इतना बड़ा बंगला खाली बड़ा है तुम यही रह जाओ ना कहो न जी नहीं नहीं मेरी वज़े से आप लोग तकलिफ मत उठाए तकलिफ कैसी है तुम यहां रह जाओगे तो हमें बहुत ही अच्छा लगेगा मैं आपकी बास समझ नहीं पाया एक बहुत बड़ा गय किस बच्चे को उठाने की साजिश कर रहा है अभी कल ही रात वो इसे उठाने आये थे कल रात तो इनकी वज़े से बच गए अभी तो हमारे बच्चे के खेलने कुदने के दिन है लेकिन किड्नाइप होने की डर से हम इसे कहीं भेज भी नहीं सकते हैं और ना ही किसी पर विश्वास कर सकते हैं अब आप भी बताईए न भगवान भी अच्छी लोगों की परिशा लेता है हे भगवान आप चंता मत कीजे में न मेरी साथ दिन की छुट्टी है आप अगर चाहेंगे तो मैं अपनी छुट्टी बढ़ा लूँगा और उस गेंग को यहां से खतम करके ही जाओंगा क्यों ठीक है न राजू और मैं भी इसी कारण से यहां पर हूँ बहुत अच्छी बात है राजू अपनी कमरे में ले जाओ नमस्ते लक्ष्मी तुम्हें एक अंजान आदमी को अपने घर में रोकने की अपने भाई को तो मैंने बच्पन में ही खो दिया था लेकिन अब अपने बच्चे को नहीं नहीं खो सकती उसे जितना उसे भूलने की कोशिश करती हूँ वो मुझे बाहर बाहर याद आता है इसे यहीं रहने दीजिए न जैसे तुम ठेक समझो गुरू रजनी रजनी उटा उटा गुरू तुम्हारे घर से सामान चुराया मेरे पास तो खाने के पैसे भी नहीं थे तुम्हारे ही पैसे से तुम्हारे ही जैसा काम शुरू कर दिया मुझे पाप कर दो यह क्या कह रहा हो तुम क्यों गुरू, हम लोग ऐसा करते हैं, आपस में सारा मामला फिट करके 50-50 बाढ़ लेते हैं, ठीके न, अच्छा चलो, 60-40, रजनी, अच्छा 70-30, देखो अब मैं वो राजु नहीं रहा, जिस्ते तुम कभी मिले थे, अब मैंने अपना रास्ता बदल लिया है, जिस रजनी ने तुमारी जिंदगी बदली थी, अब वो नौकरी ढूंटे-ढूंटे मर चुका है, राजू, तुमारे सामने रजनी, रजनी था बॉस, क्रिमिनल नमबर वन, अब मैं करोणों का बिजनिस बड़े आराम से कर लेता हूँ, एक ही दिन में गुरू, देखो तुम दूसर अब मेरी जिन्दगी में शान्ती है, मेरे लिए यही बहुत है, अरे यहार, यहार यहार तुम किसलिए आये हो, आओ, देखो, अगर हम लोग इसके बेटे को उठाकर उस गेंग को सौप देंगे न, तो हमें बहुत पैसा मिल सकता है, मज़ा आ जाएगा गुरू, अपना क लेकिन मेरा काम पूरा नहीं हो पाया, अगर तुम साथ दोगे तो हो जाएगा, तो रात में तू ही आया था, ऐसे क्या देख रहे हो मुझे गुरू, जाओ यहां से, ए, इससे बात करो तुम, वा, तुमार पीट करोगे, देखो, अगर गुरू ने चेले को अरा दिया तो ठ सोच ले, मैं पुला लूँगा, कोई फरक नहीं पड़ता, अगर पुलिस आएगी तो सबसे पहले तुम्हें पकड़ेगी, उसके बाद ही मुझे पकड़ेगी, मैं अपने आपको बदल चुका हूँ, हाँ, तुम तो अभी बदलेओ दोस्त, तुमारा पुरान रिकार्ट पुलिस टेशन में और तुम अपने आपको कभी नहीं बदल पाओगे, समझ गए ना, गुस्सा मत हो, यहाँ देखो, यह देखो, कुछ याद आया है, तुम्हारा चुराया हुआ है, नहीं, नहीं, तुम्हारी याद में मैंने ये लॉकेट इसलिए पहन कर रखाएगी, म पात याद रखना कि मैं अपना काम किये बिना यहां से वापस नहीं जाओगा, इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े करूँगा, नहीं, मैं तुम्हारे नापाक इरादे पूरे होने दूँगा, ना तो उस बच्चे का किटनेप होने दूँगा, समझे, हैं, ठ ठीक है तो मैं उस बच्चे का किटनेप करूँगा और तो मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाओगे, चैलेंज, चैलेंज, ठीक है तो, याद रखना जब तक हम इस घर में हैं, एक दूसरे के बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताएंगे, जेंटलमेन एक्रिमेंट, ओके शम्बुनाद, क्या है मैडम, सुरेश का टिफिन तयार करो, कहा है वो, मैं भी उसे बहुत देर से धूनड़ाओ, मिल नहीं रहा है मुझी भी, मिल नहीं रहा है, हाँ मैडम, ओ कहीं कहो गया है, मैं सवेरे से धून रहा हूँ, अंदर वाले कमरे में होगा, देखो, क्या बात है लक्ष्मी, सुरेश सवेरे से दिख नहीं रहा है, तो राजू के साथ होगा, क्या सुरेश, हाँ, मेरे रूम में भी नहीं आया बडम, नहीं आया, तो फिर वो गया कहा, शम्बु इदर आओ, तुमने अच्छी तरह से देखा उसे, हाँ मैडम, मैंने सब जगा क्या कहा, तो फिर वो सुबह से कहा गया, मुझे डर लग रहा है, लक्ष्मी, तुम मेरी बात नहीं मानती, तुम से कितनी बार कहा मैंने, एक अंजान आदमी को अपने घर में मत रखो, लेकिन तुम मेरी बात नहीं मानी, वो भी घर में नहीं है, चिंता मत कीजिए, मेरे रहते उसे कुछ भी नहीं होगा, A for apple, B for baby, C for chocolate, D for daddy. सुरिश, बिना बताए कहां चले गए थे? मैं तो आंकल के जाप छट पे केल रहा था, इन्हों ने मुझे बहुत अच्छी इंग्लिश दिखाई, बहुत अच्छे, फिर तो अच्छा टीचर मिला. आपने इसकी पढ़ाए रोख दी थी, तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, मैं खाना खाने के बाद इसे छटपा ले गया था, और वहाँ जाकर इसे इंग्लिश पढ़ाने लगा. मालकिन, तुमने जो दूट रखके आया था, और पूरा का पूरा गिर गया. माम्मी, अंकल ने मुझे बहुत कुछ और भी सिखाया. पेटा, वो अंकल कैसे है? अंकल, आपको एक बात बताओ, ये अंकल तो बिल्कुल बुद्धु है. सुरेश, बड़ों से ऐसी बात करते हैं? नहीं मैड़म, बच्ची हमेशा सच बोलते हैं. क्या बताओ मामी, इन्होंने मुझे कभी इंग्लेश नहीं सिखाई, बल्कि मुझे इनको ही सिखानी पड़ती है. कितना सरदर्द है. सुरेश, तगड़े आदमी को कभी बेवकूफ नहीं बोलना चाहिए, गलत बात है. चलो अंकल से माफ में मांगो. अंकल, सौरी अंकल. ये क्या है लक्षमी? ये इन दोनों से इतना घुल मिल गया है कि हम दोनों को तो बिल्कुल भूली गया है. वो क्या है न? बच्चों के साथ घुलना मिलना है कला है. इसको पड़ाई करके नहीं सिखा जा सकता. तुम बहुत शरार्थी हो गये हों. इसे कंट्रोल करना मुश्किल है. आओ. गुरू. पुरा मत मानना बच्चे ने तुम्हें बेवकू कहा लेकिन तुम होई ऐसे. देखो, मैंने तुम्हें कहा था ना कि बिना बताय में बच्चे का किटने बिल्कुल नहीं करूँगा. तुम बिल्कुल टेंशन मर्द लेना समझ गये न? दिमाग पर जोर मत दो, ज अनुझे तुम्हें, चुड़ें ना शर्मुंच, चल मेरे साथ, चल ना बाध, जो गतमाशी करते हैं चला उम शंकरशंब, ओम गन पहते, ओम गन पहते, दस्त, ओम मर्यों मर्यों, ओम अरियों, श्ञंथी, श्ञंथी, श्ञंथी चलो पानी डाल क्या ठंडा पानी है चलो शैंपू दे ला दे शवास बेटा राजा बेटा बढ़िया और अच्छा लग रहा है अच्छा लग रहा है अच्छा वा राजा पिटा राजा थूप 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 आच्छा ए ले जाकर पानी फेग दे अरे आप लोग कब आए ये तेल मानिश बहुत अच्छी करता है हम लोग शनिवार और बुधवार को तेल लगाते हैं अच्छा रहता है बजर्गों का कहना है ये मुझे पता है लेकिन अगर इसे तेल लगाने के लिए मैं कटोरा हाथ मिलू तो दूर भाग जाता है ये देखा ना गुरू किसी और को बचे की चेर करने की जरूवत नहीं है मैं ही काफी हूं मेरी पोजिशन कैसी बदल रही है यहां तो ने मेरा मूबंद कर दिया है इसलिए मैं किसी को कुछ बता नहीं पा रहा हूं यह जब मुझे अंकल कहता है तो मुझे बहुत अच्छा ल कहती हैं तो उसमें प्यार चल लगता है कि मैंने तुम्हें कभी बाहर का आदमी संजा मैं बहुत भागश आली हो अगर आप बुरा ना माने तो इक बाद पूछो पूछो आप बुरा तो नहीं माने मैं आपको वहन कह सकता हूं अगर मुझे बेहन कऊगे तो ये मेरी खुशकिसमती होगी लो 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 गुरो गुरो लक्ष्मी, मुझे मालू मैं तुम्हें तुम्हारे भाई की याद आ रही है जितना उसे भूलने की कोशिश करती हूँ, उतना ही वो मुझे बार बार याद आता है लक्ष्मी, तुम्हारी तविय तविय खराब थी, अभी तो तुम जाकर समली हो, और फिर वही तुम, ऐसा करोगी तो तुम्हें फिर डॉक्टर और दवाई की जरूरत पढ़ जाएगी नहीं, मज नहीं चाहिए तुम्हें क्या हो रहा है लक्ष्मी, मैं डॉक्टर को बुलाओं क्या मुझे जरूरत नहीं क्या हो गया देखो इसे, जब भी ये सोचने लगती है, तो बीमार पढ़ जाती है लेकिन ऐसी कौन सी बात है, जिसको सोचकर ये परिशान हो जाती है क्या बता हूँ अब, डॉक्टर में सोचने के लिए माना किया है लेकिन मानती ही नहीं है, और अब देखो फिर से परिशान मत हो ये सर, दीरे दीरे सब कुछ ठीक हो जाएगा सर सर, मैं तुरूपती भगवान से इनके लिए प्रार्तना करूँगा सर, मुझे विश्वास है कि मेरी प्रार्तना जरूर सफल होगी सर दीरी बिल्कुर ठीक हो जाएगी, ये मुझे पूरा विश्वास है चलता हूँ सर, चलता हूँ जब भी मैं रजनी को स्नेह और प्यार से देखती हूँ मुझे अपना भाई याद आ जाता है चलो लक्षव, अब तो माराम कर लो हाँ अब Moment बैटा और खांग ये क्या है प्रसाद है, बहन आप भी प्रसाद खाओ ये क्या है? प्रसाद है, जब आपकी तवेद खराब हो, तो इसे खालीजेगा तबियत बिल्कु ठीक हो जाएगी, ये मेरा विश्वास है कौन से मंदिर गए थे? तिरूपती मंदिर गए था अच्छानक क्यों चले गए? भगवान से कुछ मांगने गए था और प्रातना करके आया हो कि वो पूरी हो जाए कैसी प्रातना? ये मत पूछिए क्यों नहीं बोच सकती? कुछनी मेडम, मैंने आपकी सेहत के लिए तिरूपती भगवान से प्रातना की थी इसलिए यहां से रंगे पैठ चलकर तिरूपती के मंदिर में गया था वहां दिन भर बैटकर प्रातना करता रहा और आप यहां बिल्कुल ठीक होती गई इतनी दूर पैदल गए थी तूँ? फिर कौन जाता आपके लिए? डॉक्टर तो जा नहीं सकते थे और सुरेश अभी छोटा है और ये इतना वाड़ा शरीरेन का सीड़ीयों पर कैसे चरपाते ही है इसलिए मैं ही चला गया आज मुश्र कि तुम मेरे भाई बनकर क्यों नहीं पैदा हुए? पापरे हेई सच सच बताओ क्या तुम सच में तिरूपत गया थे? तुम्हें क्या लगता है मैं नंगे पैर? तिरूपती जाओंगा? मैं पागल हूँ क्या? वही नुकड के मंदिर से पिरसाद और भभूत लेकर उसको खिला दिया बस मासूम महिला को धोका देते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? नहीं आती, नहीं आती धोका देखकर ये से मैं एक दिन बड़ा आदमी बनूगा देख लेना एक दिन ये लोग धक्के मार कर तुम्हें इस घर से बाहर निकाल देंगे ये भगवान इसे सद बुद्धी दे भभूत लगाओ तुम्हें बुद्धिया जाएगे लो लगाओ हाँ, इसकी जरूरत मुझसे कहीं ज्यादा तुम्हें है ये लो लगालो और सही रास्ते पर चल पड़ो गरो गुद्ध मानिंग गुद्ध मानिंग तुझे यू आव माई बेबी तूट पेशो और ब्रेश से दान किसले तू मामा चल बात रूम में चौबले के घुशले तू मामा इस नीद को अब छोड़े जली उठले तू मामा तूट पेशो और ब्रेश से दान किसले तू मामा चल बात रूम में चौबले के घुशले तू मामा इस नीद को अब छोड़े जली उठले तू मामा तूट पेशो और ब्रेश से दान किसले तू मामा खुशियों से भर ले ये मन, सबसे कीमती ये धन सुन्जरा कहता है क्या ये मन, सुन्जरा कहता है क्या ये मन हसते रहे हम, जीवन में हर दम, हमको न चुए कभी कोई गम इस जिन्दगी के हर कदम पे तुम ही हो राजा, अब कोई नहीं इस जहां में तुम सा है दूजा इस दुनिया में है सबसे अठे मेरे ही मामा इस जिन्दगी के हर कदम पे तुम ही हो राजा, अब कोई नहीं इस जहां में तुम सा है दूजा जान सब की तुझ में है बसी हर पल रहे ये खुशी जान सब की तुझ में है बसी होना नहीं हमसे तुम कभी जुदा होना नहीं हमसे तुम कभी जुदा खुश्या मिलेंगी, सरगम बजेगी इस घर में हर दम चाहत सजेगी यू आ राइट माई दियर इस जिन्दगी के हर कदम पे तुम ही हो राइट अब कोई नहीं, इस जहां में तुम सा है दूजा इस जिन्दगी के हर कदम पे तुम ही हो राजा इस जिन्दगी के हर कदम पे तुम ही हो राजा, अरे आओ ग्रू, मुझे एक आदमी की जरूरत है, चलोगे क्या? रजनी जिस आदमी के हाथ में कभी चाकू हुआ करता था उसी आदमी को तुमने एक दिन जीजस, गांधी और बुद्धा की शिक्षा दे थी उसी के हाथ में आज सिगरेट है शेह ये सब देखकर मुझे बड़ा दुख हो रहा है मुझे भी तुम्हें देखकर दुख हो रहा है दादा पर दादा आए और एक दिन सब के सब चले गए एक दिन तुम भी चले जाओगे यहां से क्या गलत है, क्या सही है, यह कोई नहीं बता सकता लोग हमें पापी कहेंगे, कोई फरक नहीं पड़ता इन बातों पर ध्यान देने की कोई जरूरत नहीं है तुम चाहो तो जुआ खिल सकते हो, शराब पी सकते हो, भांग खा सकते हो, सिगरेट पी सकते हो, सब कुछ कर सकते हो, कोई फरक नहीं पड़ता तुम तो बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हो वो कहना कि आजकल बड़ी-बड़ी बातों से ही काम बनता है गुरू तुम्हारे जैसे बिगड़ेल आदमी को इस जनम में तो क्या, ताज जनमों तक नहीं बदला जा सकता देखो तुम अपनी बातें अपने पास रखो, मैं अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए 100 साल तक जिन्दा नहीं रहना चाहता समझे हाँ, मैं चाहे 40 साल तक जिऊंगा लेकिन अपने तरीके से जिऊंगा और मुझे जो अच्छा लगेगा वही करूंगा तुम जाओ तुम चाहे 40 साल जिऊंगा पचास साल, अगर तुम्हें मरने के बाद शान्दी चाहिए, तो सारे ये बूरे काम छोड़ दो, ये किताबें पढ़ो, मुर्ख मा भारत के ठारव अध्याय में कृष्ण ने अर्जुन से का, आई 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 ए रजनी, एक बात बताओ मुझे, ये राजु और तुम में इतना अंतर क्यों है, क्या क्या है राजु ने इधर देखो तुम कितनी अच्छे अच्छी किताबें पढ़ रहे हो, और एक वो नलाइक है जिसे सिगरेट से फुरसत नहीं राजु एक अच्छा इंसान है सर, उसी गलत मत समझे, उसमें कोई भी बुरी आदत नहीं है सर, अगर वो कभी परेशान होता है तो एका सिगरेट पी लेता है, और कभी कभा रमी खेल लेता है सर राजनी, तुम्हारी सोच कितनी उंची है, तुम अभी भी उसकी तारीफ कर रहे हो, यू आर ग्रेट राजनी नहीं सर, मैं महान नहीं हूं सर, महान तो राज जुए जिसके कारण मैं संसकारी परिवार से जोड़ पाया हूं सर, वो मेरा दोस्त नहीं होता, तब भी मैं उससे इतना ही प्यार करता सर गुड, वेरी गुड ये बुड़ा खूसर पहली ये मुझसे कितना चड़ा करता था, लेकिन गुरू की वज़े से आज ये मेरी तरफ हो गया है बेटा, तुम्हारे ममी पावर ड्रामा देखने गये हैं, आने में देर हो जाईए, चलो खाना खालो, चलो मुझे नहीं सुना, तुम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे पे गुस्ता क्यों कर रहे हो ना तुम्हें गाना आता है, ना तुम्हें डांस करना आता है, कुछ भी नहीं आता, कहानी में नहीं सुनाते हो तुमसे किसने कहा मुझे गाना नहीं आता मैं अच्छा डांस भी कर सकता हूँ अच्छा करता हूँ न अच्छा तुम माधवन को जानते हो क्या नहीं जानता नहीं जानते वो इस शहर का एक बहुत ही अच्छा टाइगर डांसर है तुम्हारे इस राजू ने उसी से टाइग भी नहीं है हां हां इनकी बातों से लगता है कि इनको बहुत अच्छा डांद आता है इसी तरह डांस करता रहा तो खाना जल्दी पज़ता है जाएगा सुरेश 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 है पानी ने क्या हूँ कि सुरेश कि हमें क्या करूं करना क्या है डॉक्टर को फोन करते है कि अख्र आख्र ऑफ्र ऑफ बोल रहे हैं कि अख्रच साब बाहर गए वह कब तक आएगे और यह डॉक्टर कि अख्णटे लगेंगे परी समझ में नहीं है आप में क्या करूं कि अब सुरेश कहां चला गया हमें क्या नहीं वाजिली सुरेश को लेका जारा है, मैं देपता हूं सर, सर, एक बहुत बड़ी गलती हो गई क्या हुआ? जब आप लोग ड्रामा देखने गए थे, तब सुरेश जित कर रहा था कि वो नहीं सोएगा मैंने टाइगर का मास्क लागा कर डांस किया, जिससे देखकर वो बेहोश हो गया जब मैं डॉक्टर को फोन करके लोटा, तो देखा सुरेश और रजनी दोनों महां से गायब थे मुझे उस पर पूरा भरोसा है हमें बच्चों के मामले में किसी भरोसा नहीं करना चाहिए, देखिये नहीं कुछ समझ में नहीं आ रहा है राजू, वो अपने कहीं दोस्त के यहां गया होगा मैं बोल रहा हूँ न के बच्चा गायब राजू, वो दुनों अपने कमरे में हैं आगुरू, वाह, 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 वाह तुमारे चहरे पर काला दागे साप कर लो मजाक मत करो, ऐसा मजाक ठीक नहीं ए, तुमारा ये पागलों वाला डांस देखकर बच्चे को बुखार आ गया था डॉक्टर के पास ले गया था और उसे दवा दिला कर ला रहा हूँ तुम ही तो मुझे ठेंक्स कहना चाहिए पहले आप चलिए, आईए ए, रुको, रुको, कहा हो तुम, कहा रहते हो आज कल, कुछ पदा ही नहीं तुमारा आप कौन है, तो काफी अमीर हो गय हो तुम आप किसको ढून रही है ओहो, तो तुम मुझे धोखा देनी की कोशिश कर रहे हो, ठीक है याद रखना, अगर मुझे धोखा दिया, तो तुम्हारा पाप तुम्हें साथ जनन नहीं छोड़ेगा याद रखना, मुझे लगता है, तुम्हें पहचानने में भूल हुई है नहीं, मैं कसंग खाती हूँ, ये वही है जिसे मैं ढून रही हूँ एक लड़की अपने मामा पर भाई को बोल सकती है, लेकिन उसे नहीं जिसे प्यार करती हो क्या कह रही है सुनो, तुमने मेरे साथ धोखा किया है, मैंने तुम्हें सबक नहीं सिखाया, तो मेरा नाम गंजा नहीं रुको बहन, मैं तुम्हारी हर तरह से मदद करूँगा, तुम्हें अपना भाई ही समझो, अब मेरी बात जरा ध्यान से सुनो बच के तू रहना रहे, कुछ ना तू कहना रहे तेरा ही चर्चा, हर कोई करता, कैसा है तेरा जलवा बच के तू रहना रहे, सबसे तू कहना रहे दिल की ये विजली, किस पे है गिरती, मुझे कोई बचा ले बचके तू रहना रे, गुष्णा तू कहना रे तेरा ही चर्चा हर कोई करता, कैसा है तेरा जलवा बचके तू रहना रे, सबसे तू कहना रे दिल की ये बिजली, इस पे है गिरती, मुझे कोई बचा ले बनता है कितना भोला, दिल तेरा क्यूं है डोला मेरी नजर भी है लंबी, कम नहीं तुम से हम भी मेरा हर काम तो है फक्का, मेरा हर काम तो है फक्का मेरे दिल की हर घड़ी अब डोलती है नयारे, बचता हूँ डरता हूँ ना बनू मैं सयारे बचके तू रहना रे, कुछ ना तू कहना रे, तेरा ही चरचा हर कोई करता, कैसा है तेरा जलवा बचके तू रहना रे, मा, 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 सबसे तू कहना रे, अरे, दिल की ये बिजली, किस पे है गिरती, मुझे कोई बचा ले बात मेरे दिल की भी सुन ले, कुछ हसी सपने भी भुन ले बात मेरे दिल की भी सुन ले, कुछ हसी सपने भी भुन ले अब तो बच ना सकेगा, प्यार वाला रोग जो लगेगा मुझे कोई रोग ना लगेगा, मुझे कोई रोग ना लगेगा कुछ भी कर ले मैं तो हूँ मस्थावा का जोका रे चाहे जितना जोर लगा ले किसने किसको रोका रे बच के तू रहना रे, कुछ ना तू कहना रे तेरा ही चर्चा हर कोई करता, कैसा है तेरा जलवा बच के तू रहना रे, सबसे तू कहना रे दिल की ये बिजली, किस पे है गिरती, मुझे कोई बचा ले यह क्या हो गया तो मैं तुम्हें फिर से ंडांस करने लगी छोड़ो मुझे तुम होते कोन हो अरे तुम्हारा होने वाला पती हूं मैं क्या मैं तुम्हारी पत्मी हूँ, दो दिन पहले तो तुम कह रहे थे, कि तुम मुझे जानते तक नहीं हो, जा के अपना रासा लापो अभी में तुम्हें कुछ भी नहीं बता सकता, बात ऐसी है कि वो जब मैं अच्छी तरह समझ गई हूँ तुम दोनों को, अच्छा दिन देखकर शादी करवा दूँगी ऐसा है कि राजू और मैं अच्छे दोस्त हैं, यह तो आप अच्छी तरह से जानती हैं आप हमसे बड़ी हैं, इसलिए शानती से जा रही हूँ, वरना इसने जो मेरे साथ किया इसकी शकल भी नहीं देखती, नमस्ते गुरू, क्यों गुरू, जब मैं नहा रहा था तो तुमने मेरी चेन चुरा ली, यह तुमको शोभा नहीं देता, ला दो रजनी, यह तो अच्छा हुआ, यह मुझे बिला, अगर यह किसी और कोमल जाता, तो मेरा क्या होता सोचा है, इसलिए अब यह मेरे पास रहेगा गुरू, तुम मुझे अच्छी तरह जानते हो, कि मैं एक जेंटिल मैन आदमी हूँ, मैं कभी गलत काम नहीं करता, ला दो देखो, मैंने यह तै कर लिया है कि तुम्हारा घर का ड्रामा यहां नहीं चलेगा, तुम अपने प्यार से शादी करो और अपना घर बसाओ, समझे मुझे तुमारी एडवाईज नहीं चाहिए, अब यह बताओ कि तुम मुझे इज़्द से चेंदेते हो, या मैं खुद ले लूँ, तुम यह उससे आसानी सरी ले पाओगे, यही चेंद तो मैं तुमारे बाप से भी लेकर रहूँगा, रजणी, ले सकते हो तो ले लो यह यज़ वे सकते हो ले ले नहीं हो ले भी लेकर रहुषका कि तुमारी लेकर मैं यह ऊच्छाद अवावाश कि तुमारी लेखे, अचसा पाहिए वे ले हो ले इ Crush Friend कर दो कर दो बुल बुल झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. झाल, झाल. झाल, झाल. झाल, झाल, झाल. अंकल, यह ना, मुझे गाडन से मिला. मैं ममी को दिखा क्या दूँ. सुरीश, ये तुम्हें कहां से मिला? गार्डन से मिला ममी ये तुम्हारे डादाजीन ने तुम्हें दिया था जब तुम तीन साल के थे इसके गुम हो जाने के बार हमने बहुत कुछ सहा है सुनिए, हमारा खोया हुआ रोकेट मिल गया कहां मिला लक्ष्मी? सुरिश को मिला गार्डन में क्या लक्ष में जिसको हम तीन सालों से ढूड रहे थे वो अपने गार्डन में ही मिला ए सुरिश वो दोनों अंकल कहां है राजनी अंकल और राजु अंकल फाइट कर रहे थे Something wrong रुको इससे पहचानते हो तुम दोनों में से ये लॉकेट किस के पास था तुम दोनों मुझे बताते हो या मैं पुलिस को फोन लगाऊं मेरे पास था नहीं ये नहीं हो सकता तुम जोट बोल रहे हो मैंने कहा न आपसे ये लॉकेट मेरे पास था कैसे आये तुम्हारे पास बताओगे मुझे लक्षमी उससे पूछने की कोई जरुवत नहीं है इस पर तो मुझे पहले ही शक्ता मैं अभी जाकर पोलिस को लेका रहता हूँ रुके यह सच है कि और अजनी के पास था लेकिन मैंने ही उसे रखने को दिया था राजू तुम जुट बोल रहे हो तुम अपने दोस्त को बचाने के लिए खुद को दोशी बना रहे हो नहीं, जब आप लोग तीन साल पहले बीच पर घुमने आये थे तब मैं ही था जो आपके बच्चे की चेन चुरा कर भाग गया था परक, आज से तीन साल पहले ये चेन बीच से ही चौरी हुई थी इससे आपको पता चल गया होगा कि चौर मैं ही हूँ चौर कोई भी हो, उससे सजा तो मिलने ही चाहिए पुलिस को फोन कर रहे हैं? यस जरूरत नहीं है आप राजू को उस जुर्म की सजा देना चाहते हैं उसने बहुत पहले किया था आप एक मिनिट में ये बात भूल गए कि उसने आपकी फैमिली के लिए क्या क्या किया है? मुझे सफाई मत दो मैं जानता हूँ यह तुम दोनों नहीं प्रिप्लान किया होगा देख लिया राजू अगर आप इस दुनिया में लोगों के लिए अच्छा करते हैं तो इसका फ़ल आपको क्या मिलता है? सर, राजू एक जमाने में चोरी का काम किया करता था बीच पर आने जाने वाले लोगों का ये सामान चुराया करता था लेकिन आज राजू पूरी तरह बदल चुका है अब राजू अपरादी नहीं रहा वो पूरी तरह बदल चुका है आपको इसे माफ कर देना चाहिए सर रजनी ठीक है रहा है राजू को माफ कर दीजिए राजू, गेट आओ मैं कहता हूँ यहां से चले जाओ रजनी, एक बात याद रखना सकते जीतेगा चै, कितना घटिया इंसान निकला मैं तो सोचता था कि यह बढ़िया इंसान होगा वो एक अच्छा आदमी था सर खतरनाक आदमी तो यहां पर है यह क्या कह रहे हो बताता हूँ, चलिए, आईए, आईए अलो रजनी बोल रहा हूँ जिस काम के लिए तुमने मुझे भेजा था वो पूरा हो गया पूरा हो गया जो काम मैं यहां पर करने आया था वो पूरा हो गया दोस्ती जो आप लोगों ने देखी थी वो सिर्फ एक नाटक था मैं तो इस गर में बच्चे का किटनेप करने आये था मैं तो सिर्फ एक अच्छे मौके की तलाश कर रहा था यहां पर और आज वो मौका मुझे मेले गया होल्डे एक सच्चाई बताओ मैं आप लोगों को मेरे इस काम में बहुत बड़ा काटा था राजू अगर वो यहां पर रहता तो मैं इसका किटनेप कभी भी नहीं कर पाता इसलिए मेरे लिए ज़रूरी था कि सबसे पहले मैं राजू को यहां से निकल वाओं और हम एक दूसरे के बारे में किसी को कुछ नहीं बताएंगे यह हमारे एक दूसरे से वादा था और राजू जानता था मैं यहां क्यों आया हूँ और मैं राजू के बारे में अच्छी तरह जानता था उस राज्यों को मैंने कितनी बार समझाया कि इस दुनिया में साधू बनने का कोई फैदा नहीं है पर वो मेरी बात नहीं समझा शराफ़त में मारा गया बेचा रहा चलो अब गाड़ी मंगा अगर गलती से भी तुम लोगों नो रजनी के बारे में पुलिस को बताने की कोशिश की तो हम इस बच्चे को जांद से माटा लेंगे जाओ जाओ यूटू भूश्या नहीं करता है जोड़ दो मेरे बिच्चे को चलो अंदर चल्दी किसी ने बिच्चाला की की तो बच्चे को माट डालूगा चलो जाओ इधर तुम अर्जेंट बेट के बारे में बोल रहे थे ना ठैजली रजय टाजली मैं कहे रहाँ बच्चे को सीधे तरस चोड़ दो ए डाजयू मैंने तुमसे कहा था न जिस दिन भी तुम इस घर से चले जाओँगे उस दिन में उस बच्चे का किटनेब कर लूँगा आज तुम घर से चले गए आज मैं इसको किटनेप कर रहा हूं तुम मेरे रास्ते में आओगे तो बहुत खतरनाक होगा हचाओ मैं उस घर में इसलिए रह रहा था क्योंकि मुझे इस बच्चे को किटनेप करना था और अब मेरा काम खतम हो चुका है अरे पापी तुमने एक माँ को उसके बच्चे से अलग कर दिया ये बहुत बड़ा पाप है पाप पुन्ने की परवा किसे मुझे तो पैसे चाहिए पैसो के लिए कुछ भी कर सकते हो क्या कैसे आदमी हो दिल नहीं है तुम्हारे पास अगर किसी ने मुझ जैसे बच्चे के साथ 25 साल पहले दया दिखाई होती तो मैं अपनी बेहन से नहीं बिछड़ता मुझे ये सब काम नहीं करने पड़ते तुम्हारी बेहन है? हाँ गांधी गाओं में कोई ऐसा नहीं था जो लक्ष्मी और रजनी नाथन के बारे में नहीं जानता था हम भाई बेहन का प्यार एक कोदारन था इक अमी लड़के ने मुझे पर चोरी का इंजाम लगाया उसके जूट के कारण मुझे पूरी सिंदी के अनाथाले में गुजारनी पड़ी पढ़ाई पूरी करके मुझे सडकों पर काम ढूरना पड़ा उस समय में सचाई की जिनदी की जीना चाहता था लेकिन तब इस समाज में मुझे अच्छा इंसान नहीं बनने दिया मेरे दोस्त की बात ने मुझे पूरी तरह बदल दिया इसलिए अब मेरे लिए अच्छाई और बुराई में कोई फार्ग नहीं है अब मैं पूरी तरह अपने आपको बदल देना चाहता हूँ हर हाल में हे, क्या तुम सच कह रहे हो मैं सर, मैंने उसे गंगाई घर में देखा वो उसे बता रहा था अब मैं उसकी सारी कहानी समझ गया अब बदलेगी हमारी किस्मत हाँ हलो, रभीय रजनी, मेरा काम हो गया क्या हाँ, रजनी अपना कोई काम अधूरा नहीं छोड़ता बच्चा मेरे पास है तो फिर क्या, बच्चे को मेरे हवाले करो और अपने हिस्सा का पैसा मुझस से लेका जाओ हाँ, हाँ, I'm sorry dear मुझे इस बच्चे का मार्केट रेट चाहिए मार्केट रेट चाहिए हाँ भाई, वो बच्चे अपने माबाप का इकलोता वारिस है ये तो तुम्हें पताईए अगर उस बच्चे की कीमत आपको करोणों मिलेगी तो मुझे मिलने वाली कीमत इतनी कम क्यों हो तुम चाहते क्या हो ये भी बताने की जरुवत है 50-50 अगर मैं तुम्हें ज़्यादा दूँ तो क्या माना करोगे? क्या बूल रहे हो तुम? तुम्हारी एक बहन है है न? उसे तुमसे कुछ लोगों ने अलग कर दिया था और तुम्हें चोल साबित कर दिया था हाँ पर लेकिन तुम्हें कैसे पता? अगर अपनी बहन के बारे में जानना चाहते हो तो बच्चे को लेकर यहां आ जाओ मैं तुम्हारे इंतजार कर रहा हूँ रभी गंगा सुना मुझे मुझे मेरी बहन मिल गई है मैं उसे मिलने जा रहा हूँ अंकर यह रहा बच्चा अंकर मुझे मेरी बहन का पता बताओ हाँ तुम्हारे बहन का मार्केट रेट थोड़ा अलग है तुम्हारी बहन यह एक सिर्फ तुम्हारे परवार में है मैं जानता हूँ और तुम सालों सोच से मिलना चाहते हो यह भी मैं अच्छी तरह जानता हूँ पर इतनी असानी से मिलने नहीं दूँगा तुम मुझसे क्या चाहते हो कुछ नहीं मेरा बिजनेस आज का लॉस में चल रहा है तो तो मेरा एक काम कर दो कि अपनी बहन से 50 लाख रुपए लेकर आजाओ कैसे लाना है सुनो अपनी प्यारी बहन से लेकर आओ मैं कर दूँगा लेकिन एक बात याद रखना अगर मेरे साथ चला की की तो कुछ नहीं होगा लग्षन मैंने पोलिस स्टेशन में खवर कर दिया अपने आद्मियों को भी भेज दिया है वो हमें जरूर मिल जाएगा तुम धीरज रखो येस रजनी क्या रजनी मुझे दो, मुझे दो कहा है मेरा बच्चा उससे कुछ नहीं होना चाहिए मैं कह रही हो तुम्हें जो चाहिए मिलेगा उससे कुछ नहीं होना चाहिए वो जिन्दा है, जिद्दा मत करो मुझे बात करने दो, अपने बच्चे से एक बार बात करने दो वो सब बात में, पहले मेरी बात सुनिए अगर तुम्हें अपना बच्चा चाहिए तो पहाडी के मंदर में 50 लाख रुपए ले आना मैं अभी आती हूँ, तुम जैसा चाहोगे होगा लेकिन एक बात सुनलो, तुम्हें अकेले आना होगा अगर पती आप पुलिस को बताने की कोशिश की तो बच्चे को खत्म कर देंगे, याद रखना नहीं, बिल्कुल नहीं बताऊंगी, बस मैं आ रही हूँ अकेली जाना होगा मुझे, मुझे अकेली जाना होगा, मैं जा रही हूँ तुम जल्दवाजी मत को रो मझे मत रquinho को जाने दो तुम दोनों की जान को खत्रा है कुछनी होगा हम दोनों को, पलिस को रेपोर्ट मत करना रना वो उसे मार देंगे कर दिर भी जो कर दो कर दो दो ब कर दो कर दो मामी। सरेश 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 माम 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 का प्यो overwhelmingly मामी प्रेश तेंक्स प्रेश तेंक्स? किस बात का थेंक्स दे रहे हों? ये पैसे पहुँचाने के लिए और किस बात का थेंक्स कहूंगा मैं? एक बात कहू surrounds कभी भी उन लोगों का फाइदा मत उठाना जो तुम्हें इसने हो और प्यार दे पर नहीं लोगों का विश्वास उठ जाएगा इंसानियत से एक समय था जब मैं भी ऐसी बातों पर विश्वास करता था पर अब नहीं करता अगर आपको ये पता चल जाए कि मैं आपसे ये पैसे क्यों ले रहा हूँ तो आप ऐसा नहीं कहेंगी मैं ये सब नहीं जानती तुम्हें तो तुम्हारे पैसे मिल गए ना लेकिन भगवान तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा बेहन मैं भगवान की कसम खाकर कहता हूँ ये मेरी जिन्दगी का आखरी अफराद है इसके बाद मैं सच्चाई की जिन्दगी जिऊंगा तुम्हारी बात पर भरोसा नहीं है मुझे ये रहे तुम्हारे पैसे बताओ मेरी बेहन का है तुम्हारे लिए वो नई जगह नहीं है साप साप बताओ जिस बेहन से मिलने के लिए इतने उतावले हो उसके बारे में जानना चाहते हो जिससे तुमने कहा है कि तुम मिलेटरी में हो वही लक्षमी तुम्हारी बेहन है क्या तुम सच बोल रहे हो चाओ ठीक अक्षा में जो तुमने ड्रामा कमप्टीशन में प्राइस सीता था याद है तुम्हारी बेहन को याद है बाकी सच्चाई तुम्हें वहीं जाकर मिलेगे देखो जी मिले आई सुरेश को क्या हो गया आपको आपको खुशी नहीं हुई अगर मैंने उसे खो कर पाया होता ना तो जरूर खोश हो था लेकिन जिस तरीके से तुम लोग ने मुझे इतना बड़ा धोका दिया ये क्या कह रहें आप तुम अपने भाई को पचास लाग रुपए देना चाहती दिना मैं उससे भी कहीं जादा देता लक्ष्मी अरे शर्म आ रही है मुझे तुम पर अपने ही बेटे का पढ़न करा दिया तुम जानती थी कि रजनी तुम्हारा भाई है ये नहीं हो सकता क्या कह रहे हो आप शाड़ा क्या तो मैं पता नहीं था कि रजनी तुम्हारा सागा भाई रजनी मेरा भाई चीछी उस जैसा श्यातान मेरा भाई नहीं हो सकता तुम तो उससे भी जादा अच्छी एक्टिंग कर रही हो रजनी तुम्हारा भाई है ना और तुम उससे लाकों रुपए देना चाहती थी और डायन भी साथ गर छोड़ देती है लेकिन तुम उससे भी याद है आपके भाई ने उस पर चोरी का इल्जाम लगाया था आपके पापा अच्छी तरह जानते थे कि वो बेगुना है इसलिए उसे जेल से चुड़वाने गए थे लेकिन वो ये अपमान सहें नहीं कर पाया और वहां से भाग गया आज तक वो भाग रहा है पता नही कहां होगा वो और मैं यहां तडब रही हूं उसके लिए एक मेरा भाई किस हाल में होगा तुम तुम यहां किसलिया हो मैं आपको देखने आया था लेकिन शरम से आप से आपके नहीं मिला पा रहा था अब मैं जा रहा हूं रुक जाओं हो कॉन्दूम मैं आपका सगा भाई हो, रजणी नातन, पहले मैंने आपके बेटे का किटनेप किया था, सिर्फ पैसे के लिए, लेकिन बाद में मैंने आपसे बैसे इसलिए मांगे, कि बहन से मिल सको। एक आदमी ने मुझसे का कि वो मुझे आपका पता बताएगा, इसी वज़े से मुझे ये गलती हो गए, मुझे माप कर दो बेहन, मुझे माप कर दो, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, तुम मेरे भाई नहीं हो सकते, नहीं हो सकते, तुम मेरे भाई नहीं हो सकते, आल राइट, तुम लोगों को ये घर छोड़ना होगा. क्या खेरे हो? वही जो तुमने सुना है. आप इसे क्यों निकल रहे हैं? मैं तुम्हें बाहर निकल जाने के लिए कह रहा हूँ, क्या तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा? और हाँ, मैंने तुम्हारी बेहन से शादी क्यों की थी, जानते हो. क्योंकि ये मुझे एक सांस का रिकलर की दिखी थी. अब तुम लोग मेरे लिए मर चुके हो. जाओ निकल जाओ इस घर से. सर, मेरी बेहन का इस पैसे और प्लान से कोई संबन नहीं है. ये सब मेरा प्लान था, सर, और इने इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था. आप इने कुछ मत कहिए, सर. आप येसा नहीं कह सकते हैं, आपको ज़रू किसी ने भढ़काया है. मुझे किसी ने नहीं भढ़काया. ये सच्चाई मेरे भाई ने, रवी ने मुझे बताई. ए रवी, जी भईया, आपने बुलाया? रवी, बता दो इनको सच्चाई. ये और इनकी बहन दोनों साथ में मेरे कलब में आए. पांच लाख में मेरे कलब को खरिदना चाहते थे. तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो? मुझे शान मीन करने के बाद, पाता चला ये पैसा मेरे बड़े भाई का है. इसलिए तुरंट मैंने ये सच्चाई, बाई को, अपने भाई को मैंने बता दी. सर, यही है वो जिसने मुझे बच्चे को किड्नाप करने के लिए भीजाता, और इसी बदमाश ने मुझे पैसे मांगे थे. सारा प्लान इसी का था सर, अब ये सारा दोश मुझे पर डाल रहे है. स्टॉप इट, स्टॉप इट, इस नॉसन्स. मेरे भाई को धमकी दे रहे हो, वो मेरा भाई है मेरा, तुम यहाँ से निकल जाओ बारना, मैं पुलिस को बला लूँगा. सर, अगर मैं आपको बताऊंगा, तो आपको समझ में नहीं आएगा. सर, यह सचा ही राजू जानता है, मैं उसे यहाँ लेकर आता हूँ, वही यह साबित कर सकता है कि यह जूट है. राजू, तुम आगे, राजू, तुम्हें पताऊंगा, यह मेरी बहन है, यह लोग उस पर इजान लगा रहे हैं, कि मैंने और उसने मिलकर बच्चे को किटनेप करने का प्लान मना है, राजू तुम ने मता दो कि मेरी बहन बेकसूर है, बतादो प्लीज राजू. चिंता मत करो, मैं सब सच बताता हूँ सच बात तो ये है के रजनी और उसकी बहन दोनों ने मिलकर ये गेम किया राजू, तुम जूट बोल रहे हो, मैं तुमारी कितनी इज़त करता हूँ तुम तुम उससे भी ज़्यादा गिर गए, क्या हो गया तुम्हें? सर, मैंनो जो कुछ कहा वो सब सच है, अब आगे आपकी मर्जी नहीं, मामी, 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 खोलिए, दर्वासा-खोलिए, दर्वासा-खोलिए तुमने सही समय पर साथ दिया कına फॉइंड हम दोनों मिलकर यहाव गळ pani कानला को तुम्हार लिए क्या क्या नहीं भाइध्या निसलेंकियाा। तड़करती रहे लिकिंगा मुझे सारी जिंदेगी भी तुम करने के लिए निकलं किसटंड़ करो तुन अब दångर मैं तुम्हें बेगुनाा थाबिद करों प्रचाहिए मेरे जान भी चली जाए परवाण नहीं कहा है वह पैसे मैंने सुम्हें अधिये थे अन्याईट अवाज़ से आपका ये राजु भाई मेरे लिए काम करेगा ओहो तो तुम ही ने मेरे खिलाब गवाही दी है बिल्कुल ठीक तुमने मुझे पुरानी जिन्दगी में कई बार लोटें के लिए मजबूर किया मैं रिदोश था पर उन्हों ने मुझे पर इंजाम लगा कर मुझे जेल भेज दिया मैं कुछ नग कर सका मै मैं लगार से चाहिए था पुल्टे यह भाए चलम बढ़ा कारी का चला कि अब हुग तो अब है भाई भाई या वो गुंड़े उनको पकड़ कर ले जा रहे है अरे ज़ा जलो मामा जल्दी से बैटो इतना हिलते क्यों हो मामा आराम से बैठो जल्दे चला ना जल्दे चला तो रहाऊं यह क्या हो रहा है घुटने में बहुत दर्द हो गया हो गया यह पूरा केम प्लान रजनी ने नहीं आम ने किया यह सहया न डार्लिंग अरे पापी तो इतना नीच निकलेगा मैंने नहीं सोचा था तुम्हारी वजय से मैंने इन लोगों पर शक्किया तुम्हारा भाई मेरे साथ मेरे क्लास में पढ़ता था उचलो चल के नासता था यह ना वन तिंग वो लाकेट रजनी ने नहीं चुराया था लेकिन फिर भी पुलिस तो उसको पकर के लेग गई थी और आठी पुलिस रजनी को अपने साथ लेके फिर से जेल में डाल उखता के खारण रजनी मेरे जाल में फस गया वन में पिंजरे के अंदर अच्छा लग रहा है ना अब तुम सब लग मेरे कोलिस से मारे जाओगी नाला एक बत्तमीज शर्म आती है मझे तुम पर अभी तो और शर्म आएगी मेरे बड़े भाईया इस औरत के चक्कर में त तुझे अपने ही भतीजे को किड्नेप करा लिया तुझे मैंने पढ़ाया लिखाया उसका यह नतिजा आज से तू मेरी एक बात याद रखना कि तू मेरा भाई नहीं है और आज से तू अपनी ये मनुश सूरत हम लोगों को दिखाने के हिम्मत मत करना बिल्कुल ठीका आ मैं अब अपने पुराने पेशे में लौट आया हूँ मैं इसको मार डालूँगा अगर किसी ने पास आने की कोशिश की मैं इसको जान से मार दूँगा अगर किसी ने पास आने की कोशिश की मैं इसको जान से मार दूँगा ए रवी मैंने इसलिए सब नाटक किया ताकि सारी सच्चाई तुम्हारे मूँ से उगलवा सकूँ और तुम्हारे भाई को रजनी और उसकी पहन पे भरोसा हो जाए समझे तुम चोड़ दो से तुम्हारे में अब तो तुम्हें यकिन आ गया ना कि मैं तुम्हारा भाई हूं प्रिया जाए शरू यही जगा है यही है वह देखो गारी एक काम करो मामा तुम पुलिस को लेकर आओ तब तक मैं ही नहीं समालती है अभी जाता हूं कि मैंने हुआ तुम हुआ तुमा थे। तुम हुआ तुम पुम्हारा थेखो तुम्हार नाही जगाँ हुआ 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 हु श्रॉब नगजी कि अवज़ बालगा हाँ हुआ हुआ है और युआ है झाल हुआ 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 बुट पहुआ था था झॉइड करेंट निन्मनें और त्रचम्ट ह् एह निई पुरिए घंद रास्कल Inspector ये मेरा भाई जरूर है लेकिन इसको छोड़िया मत Excuse me Inspector रजनी का इस मामल में कोई लेना देना नहीं वो निर्दोश है हमने जो complaint दर्ज कराई थी वो हम वापस लेते जाओ जाओ जैल में चक्की पीजना जाओ चले जाओ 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 लक्षमी मैंने तुम्हें घलत समझा रजनी मैंने तुम्हें भी घलत समझा मुझे माफ कर देना सर मेरे लिए इतना ही काफिया कि आप मेरी बेहन को हमेशा खुश रखें आज से मैं एक नई शुरुआत करूँगा राजो के साथ मिलकर ऐसा लगता है जल्दी ही तुम्हारी शादी अपने भाई से अच्छा मौरत देखकर करवानी ही पड़ेगे मुझे अब दिल रुबा तुम है दिल रुबा तुम हो मेरे प्यारे इस दिल के साहारे कैसे समालू इस दिल को कैसे समालू चल गया तेरा ही जादू दिल पे नहीं है अब काबू चल गया तेरा ही जादू दिल पे नहीं है अब काबू चानियो!